अच्छे लिए दोस्तों आज का हमारा जो टूटोरिल है वह है कैसे आप टेबल क्रेट करते हैं कर सकते हो माइस्कुएल में सबसे पहले हमारा जैंप ओपन करते हैं कंट्रूल पैनल ओके और अपाची और माइस्कुएल स्टार्ट कर दीजिए दीएपन कर्या करने के बाद में ब्राउसर ओपन करें यहां लिके लोकल होस्तर लिखने के बाद में चया लिकिए पहली के पीएसपि मायड में और एंटर मार देग अब कुछ तरीके की विड्वी कही यहां से आपको डेटा वेस्कुएल क्रेट करना हे अपिक है मैंआ आपको अपकी टेबल क्रेट करना है create table create table अब table का नाम देना है इसके आगे तिक अब जो भी नाम देना चाहो जिसे की स्टूटेंट कोलेज ठीके employee जो भी आप table का नाम देना चाहा हो तो मैं दे रहा हूँ ch Safe कि आपको इस तरी के से प्हांद लगाना है एक इसके डिना है इंट पॉर लिए इंट है एक लिए लिए मज़े एंटीज़र इंटीजर तैप फिर उसके बाद में आपको Auto Increment करना है अचिक का यह इंट क्वेaska को देना है primary Key इतना लिखने के बाद में आप कितने कॉलम्स चाहते हैं इतना लिखने के बाद में आप कितने कॉलम्स चाहते हैं इतना लिखने के बाद में आप डेटर टाइप क्या होगा तो मैं वाट्चार लिख रहा हूं तो इतना भी अब लिख सकते हो जिसकी लेंद मैं 120 लिख रहा ह यह नॉट नल ठीक है फिर कामा देंगे दो कालम्स हो गए हमारे पस्तिसरा कालम है वह है स्प्रिंट की सीटी और इसका भी डेटा टाइप वाट्चार यह लिकेना है और आपका जो सीटी है आप जाहो तो 10 का डिजिट लिख सकते हो या एक सुबीज या डेल तो इतना भी ल मोबाइज ठीक है आगे बड़ा बड़ा के मेरे पस अभी मैंने जो क्रियेट किया है वह तीन कॉलम है आईडी सीटी और नेम आखरी में सेमी कॉलम लिखना है और आपको गो पे क्लिक करना है ठीक है तो आपकी टेबल क्रियेट हो गई है आप देख सकते हैं स्टुडेंट यह स्टुडेंट टेबल उस पे अब लिख करोगे ठीक है तो क्रियेट हो गई है टेबल अगर उसका स्ट्रॉक्टर देखना है ठीक है यह दिस्क्रिप्शन देखना है तो आपको ऐसा लिखना पड़े अगर दिस्क्रिप्शन आपको इसा लिखना पड़े अगर दिस्क् प्रिप्सिंस आप दे टेबल ओके इडी इंटीजर टाइप नेम वाच्छा सीटीज वाच्छा तिक यह मेरा एक छोड़ा सा वीडियो टुटोरियल था जिसमें मैंने आपको बताए कि कैसे आप टेबल करेट कर सकते हैं मैं स्क्राइब में नेक्स वीडियो में मिलेंगे और दों परगे टो अश्क्राइब मैं चैनल तो बाए